Good morning friends, welcome to team star classes. मैं हूं आयुषी और आज है 25 मई और 25 मई से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो हमारी वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है, अमेरिका राष्ट्रपति जो बाइडन ने उत्तर कोरिया में किसे विशेष दूत के रूप में नियुक्त किया है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी सुंग किम। हाल ही में जो अमेरिका के राष्ट्रपति है जो बाइडन, जो बाइडन ने उत्तर कोरिया में विशेष दूत के रूप में सुंग किम को नियुक्त किया है। उत्तर कोरिया के बारे में हम थोड़ी सी डिटेल लेंगे। नॉर्थ कोरिया को जो कंट्री है ये ईस्ट इंडिया से बिलोंग करती है और ईस्ट एशिया सॉरी ईस्ट एशिया से बिलोंग करती है और इसका जो कैपिटल है वो है प्योंगयांग और जो सुप्रीम लीडर है वो है किम जोंग उन और यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो है 2.57 करोड़। यहाँ की जो करेंसी है वो है नॉर्थ कोरियन वॉन। आज का हमारा वीडियो का सेकेंड क्वेश्चन है वो है ब्लूमबर्ग बिलियनरी इंडेक्स के अनुसार एशिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गौतम अदानी। हाल ही में जो ब्लूमबर्ग बिलियनरी इंडेक्स की जो लिस्ट आई है उनके अकॉर्डिंग एशिया के जो दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति है वो गौतम अदानी बने हैं। ब्लूमबर्ग बिलियनरी इंडेक्स के अनुसार रिलायंस इंडस्ट्री के अध्यक्ष मुकेश अंबानी एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति है। अगर क्वेश्चन आए आपको कि एशिया के सबसे पहले अमीर व्यक्ति कौन है तो उसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, सॉरी सबसे अमीर व्यक्ति हो गए तो वो होगा मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी। और अगर आए कि एशिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन है तो वो सही आंसर होगा गौतम अदानी। जो गौतम अदानी है उन्होंने हाल ही में जो चीन डाइकन जोंग शनशन को पीछे पछाड़ते हुए दूसरे अमीर एशियन बन गए हैं। ये लिस्ट तैयार की गई है जिस लिस्ट में आपको चार चीज़ें बताई गई है। पहली तो ये है कि जो अमीर व्यक्ति है दुनिया के उनके नाम दिए हुए हैं एक लाइन से और उनकी कुल संपत्ति दी हुई है और वो किस देश से बिलोंग करते हैं ये बताया गया है और ये है इनकी रैंकिंग है कि वो किस कौन से नंबर पर चल रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है तो जेफ बेजोस, इसका सही आंसर होगा जेफ बेजोस, जो कि अमेज़ॉन के संस्थापक है और ये यूएसए से बिलोंग करते हैं और इनकी जो कुल संपत्ति है, इनकी कुल संपत्ति है 189 बिलियन डॉलर। इसके बाद जो आते हैं, इसके बाद जो आते हैं एलन मस्क के, बर्नार्ड है, एनॉर्ड है, बिल गेट्स जो है वो फोर्थ नंबर है, दुनिया फोर्थ नंबर पर है और मार्क जुकरबर्ग जो है वो फिफ्थ नंबर पर है, वॉरेन बफे जो है वो सिक्स नंबर पर है, लैरी पेज जो है वो सातवें नंबर पर है, सर्गी जो है ब्रिन जो है वो आठवें पर है, लैरी एलिसन जो है वो नौवें पर है, स्टीव बॉलमर जो है वो दसवें पर है और ग्यारहवें पर है फ्रैक्वंस बर्टन कोट मेयर्स और बारहवें पर है अमेनकोय ऑर्टेंगा और तेरहवें पर है मुकेश अंबानी, चौथे पर गौतम अदानी और पंद्रहवें पर है जोंग शनशेन। अगर क्वेश्चन आता है, अगर आपको दुनिया के हिसाब से पूछा जाता है कि दुनिया में तेरहवें नंबर पर सबसे अमीर व्यक्ति कौन है तो वो आएँगे मुकेश अंबानी, क्योंकि दुनिया के लिस्ट में जो है मुकेश अंबानी तेरहवें नंबर के सबसे अमीर व्यक्ति है। लेकिन अगर क्वेश्चन आता है कि एशिया के सबसे पहले अमीर व्यक्ति कौन है तो उसका सही ऑप्शन होगा मुकेश अंबानी, जिनकी कुल संपत्ति है छिहत्तर दशमलव तीन बिलियन डॉलर। और सेकंड जो एशिया के है वो है गौतम अदानी, जिनकी कुल संपत्ति है sixty seven point six billion dollar. और जोंग शनशेन जो है वो थर्ड है, उनकी जो कुल संपत्ति वो है sixty five point six billion dollar. List में जो दिए हैं वो पूरे नहीं आते हैं कभी भी, हमेशा या तो पहला पूछा जाता है या तो आखिरी पूछा जाता है या फर्स्ट सेकंड थर्ड ही पूछा जाता है, इतने सारे कभी नहीं पूछे जाते। तो आप ध्यान रखिएगा कि अगर दुनिया से पूछा जाए तो दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति है वो है जेफ बेजोस। और अगर एशिया से क्वेश्चन आता है कि एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है तो उसका सही आंसर होगा मुकेश अंबानी। आज का हमारा थर्ड क्वेश्चन है, टेपल्टन पुरस्कार 2021 किसे दिया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी जैन गुडॉल को। हाल ही में जो टेपल्टन पुरस्कार था वो 2021 में जैन गुडॉल को दिया गया है। प्रकृतिवादी जैन गुडॉल को जानवरों की बुद्धि और मानवता के बीच उनके काम की मान्यता में टेम्पल्टन पुरस्कार के 2021 विजेता के रूप में घोषित किया है। ये एक बहुत ही अच्छी प्रकृतिवादी है और उन्होंने जानवरों की बुद्धि और मानवता पर काम किया था। इन काम को देखते हुए इन्हें टेम्पल्टन पुरस्कार दिया गया है। गुडाल ने, जैन गुडाल ने 1960 के दशक में तंजानिया में चिंपैंजी के अपने अभूतपूर्व अध्ययन पर अपनी वैश्विक प्रतिष्ठा बनाई है। हम टेपल्टन पुरस्कार के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो इसकी जो स्थापना थी वो हुई थी 1973 में। जॉन टेपल्टन जो फाउंडेशन द्वारा की जाती है, हमेशा इसको दिया जाता है। और जो पुरस्कार की जो राशि होती है वो होती है 1.1 मिलियन यूरो। टेपल्टन पुरस्कार प्रतिवर्ष टेपल्टन फाउंडेशन द्वारा दिया जाने वाला एक पुरस्कार है। इसकी शुरुआत जो हुई थी 1973 में हुई थी और ये किसी ऐसे जीवित व्यक्ति को दिया जाता है जिसने अध्यात्म के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। आज का हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्ब्स के वर्ष के 10 सबसे अधिक भुगतान पाने वाले एथलीटों की वार्षिक सूची में पहले स्थान पर कौन है? इसमें भी आपसे पूछा जाए कि पहले स्थान पर कौन है, तो जो पहले स्थान पर है वो है क्रोनर ब्रैकवेल, ऑप्शन ई इसका सही आंसर होगा। ठीक है, फोर्ब्स के वर्ष फोर्ब्स वर्ष के 10 सबसे अधिक भुगतान पाने वाले एथलीटों की वार्षिक सूची में सबसे पहले स्थान जो है वो कॉनर मैकग्रेगर का है। आयरलैंड के मिक्स मार्शल आर्टिस्ट है ये कॉनर मैकग्रेगर ने पिछले एक साल में 180 मिलियन डॉलर की कमाई करके फुटबॉल सुपरस्टार लियोनेल मेसी और क्रिस्टियानो रोनाल्डो को पछाड़कर दुनिया में सबसे अधिक भुगतान पाने वाले एथलेटिक्स बन फोर्ब्स की सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है। इससे पहले जो अगर देखा जाए तो हमेशा जो <clears throat> सॉरी मतलब जिससे पहले हमेशा जो होता था, जो फुटबॉलर होते थे, उन्हें सबसे अधिक भुगतान पाने वाले खिलाड़ी समझा जाता था। लेकिन ये अभी नया रिकॉर्ड बना है जिसमें आयरलैंड के mix martial art artist Conor McGregor को सबसे अधिक भुगतान पाने वाले एथलीटों की वार्षिक सूची में स्थान दिया है। ये रैंकिंग इंडेक्स है जिसमें रैंक दी गई है, नाम दिया है, खेल दिए है और उनकी इनकम दी हुई है। तो जितने भी एथलेटिक्स वगैरह हैं उनकी सारी बताई गई कि कौन सबसे ज़्यादा अधिक भुगतान पाता है। तो सबसे पहले जो है वो है कॉनर मैकग्रेगर, जो कि mix martial art mix martial artist है। और सेकंड नंबर पे है वो है लियोनेल मेसी अर्जेंटीना, जो सॉकर के है। और जो कॉनर मैकग्रेगर की जितनी कुल संपत्ति है वो मतलब जितना उनकी इनकम है एक महीने की, वो है वन एटी मिलियन डॉलर। सबसे पहले स्थान पर है ये, सबसे ज़्यादा भुगतान पाने वाले खिलाड़ी है। और इसके बाद है सेकंड नंबर पर जो है वो है लियोनेल मेसी अर्जेंटीना, ये सॉकर के खिलाड़ी है और उसकी वन थर्टी मिलियन डॉलर है। वो थर्ड नंबर पे क्रिस्टियानो रोनाल्डो है जो पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं और ये सॉकर के खिलाड़ी है और इनकी है वन ट्वेंटी बिलियन डॉलर। और फोर्थ पर है डॉग प्रेस्कॉट, संयुक्त राज्य अमेरिका से बिलोंग करते हैं ये और ये फुटबॉल गेम के प्लेयर है और इनकी है वन एक सौ सात दशमलव फाइव मिलियन डॉलर। और लेब्रॉन इससे टोटल पूरे टेन इसमें दिए हुए हैं, टेन खिलाड़ी दिए हुए हैं जिनकी अपनी महीने की इनकम बताई गई है। तो आप इनको याद करना है। इसमें ज़्यादातर जो आता है वो फर्स्ट सेकंड थर्ड याद पूछा जाता है, सारे नहीं आते कभी। इसका हमारा वीडियो का जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो है, हाल ही में डॉक्टर श्री कुमार बनर्जी का निधन हो गया है और वह किस आयोग के अध्यक्ष रह चुके हैं? तो इसका सही ऑप्शन आएगा ऑप्शन सी, भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष थे। हाल ही में डॉक्टर श्री कुमार बनर्जी का निधन हो गया है। वह जो थे भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष रह चुके थे। डॉक्टर श्री कुमार बनर्जी 2012 में परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष और परमाणु विभाग के सचिव के रूप में सेवानिवृत्त हुए हैं, वहाँ से रिटायर हुए थे। उन्होंने 2010 तक छः साल के लिए भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक के रूप में भी काम किया था। डॉक्टर बनर्जी को 2005 में पद्मश्री और उन्नीस नब्बे में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार मिला था। मतलब ये दो पुरस्कार से भी सम्मानित किए जा चुके हैं। 2005 में जो है इन्हें पद्मश्री का दिया गया था और उन्नीस सौ उननब्बे में इन्हें शांति भटनागर स्वरूप पुरस्कार मिला था और हाल ही में इनका निधन हो गया है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आज का हमारा जो सिक्स क्वेश्चन है वो है, किस व्यक्ति को रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी राजेश बंसल। राजेश बंसल को हाल ही में रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ नियुक्त किया है। अब Rajesh Bansal reserve bank innovation के सीईओ के रूप में सीईओ के रूप में हब फिनटेक अनुसंधान को बढ़ावा देने और इन नवोन्मेषक और स्टार्टअप के साथ जुड़ाव की सुविधा के लिए आंतरिक बुनियादी ढांचे का विकास करेंगे। आज का हमारा सेवन क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की हॉकी संस्था ने एटी एटियन ग्लिच पुरस्कार जीता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए हॉकी इंडिया। हाल ही में हॉकी इंडिया संस्था, हॉकी संस्था ने एटियन ग्लिच पुरस्कार जीता है। हॉकी इंडिया ने देश में खेल में वृद्धि और विकास में योगदान के लिए प्रतिष्ठित एटियन ग्लिच पुरस्कार जीता है हॉकी इंडिया। इस लिस्ट दी हुई है जिसमें सैंतालीसवें F I S federation of international hockey congress के एक भाग के रूप में प्रस्तुत किए गए अन्य अन्य पुरस्कार, मतलब इनके अलावा भी और पुरस्कार थे, जिसमें पहला पुरस्कार रखा गया था इन्होंने पब्लो नेग्रे पुरस्कार, और इसके जो विजेता थे वो है उजबे उज्बेकिस्तान हॉकी फेडरेशन। जो सेकेंड था वो था थियो एके एकेमा पुरस्कार जो मिला था पॉलिश हॉकी संघ को। थर्ड पुरस्कार जो था वो था एच आर चे सुल्तान अजलान शाह पुरस्कार जो न्यूजीलैंड के शैरन विलियमसन को मिला है। फोर्थ पुरस्कार जो है वो है गुस्ट लार्थोवर्थ मेमोरियल ट्रॉफी जो इवाना मक्कर को मिली है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो पुरस्कार था वो है एटियन ग्लिच पुरस्कार जो कि हॉकी इंडिया को मिला है। खेल में वृद्धि और विकास में योगदान के प्रतिष्ठित योगदान के लिए प्रतिष्ठित पुरस्कार एटियन ग्लिच पुरस्कार जीता है। हमारा आज का एट्थ क्वेश्चन है, India and Asian geopolitics the past the the past present नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो इसका सही आंसर है option C C Shivshankar Menon. India and Asian geopolitics the past present जो पुस्तक थी वो शिवशंकर मेनन ने लिखी थी। ये पुस्तक आपको दिख रही होगी, इंडिया एंड एशियन जियोपॉलिटिक्स।
तो जो शिवशंकर मेनन है, उन्होंने अपनी नवीनतम पुस्तक जो लॉन्च की है 1950 में, उस पुस्तक में 1950 में चीन द्वारा तिब्बत पर कब्जा करने की गंभीरता को रेखांकित किया है। उन्होंने बताया, उसमें इस पुस्तक में उन्होंने 1905 में मतलब पास्ट के बारे में बताया है, जो 1905 में चीन ने तिब्बत पर कब्जा करने की जो गंभीरता थी, मतलब कब्जा करने का जो किया था, उसको इस बुक में उन्होंने बताया, जो उनके अनुसार भारत चीन संबंधों में एक महत्वपूर्ण क्षण था। लेकिन इस तर्क को चुनौती देता है कि भारत चीन आक्रमण को रोकने में विफल रहा। भारत चीनी आक्रमण को रोकने में विफल रहा, मतलब कहीं ना कहीं उन्होंने तिब्बत की मदद वो नहीं कर पाया और जो चीनी थी उन्होंने इस पर अपना कब्जा कर लिया था तिब्बत पर। आज का हमारा जो नाइन्थ क्वेश्चन है, नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक किसने लिखी थी? इसमें फिर एक बार आपसे पुस्तक के बारे में क्वेश्चन किया गया है, दो बुक्स के बारे में पढ़ेंगे। तो इसका सही आंसर है अवतार सिंह भसीन। बुक लिखी थी वो थी नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक। तो इसमें इन्होंने जो इनके लेखक है वो है अवतार सिंह भसीन और इस पुस्तक में उन्होंने लिखा है अवतार सिंह भसीन द्वारा जो लिखित पुस्तक है वर्षों के गहन अभिलेख और शोध के आधार पर ये पुस्तक है, मतलब काफ़ी ज़्यादा उन्होंने स्टडी की, उसके बाद उन्होंने ये पुस्तक लिखी है। और इस पुस्तक में उन्होंने 1950 से लेकर उन्नीस सौ उनपचास से लेकर उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध और उसके बाद की घटनाओं का विश्लेषण करा है। मतलब ये जो बुक है, भारत और चीन का जो युद्ध हुआ था वो उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, उस युद्ध के बारे में इसमें विश्लेषण किया गया है ताकि इन ज्वलंत सवालों के जवाब तलाशे जा सके। मतलब उनमें कुछ सवाल थे उस टाइम पे कि अगर जब भारत और चीन के बीच युद्ध हुआ था उस टाइम पे नेहरू जी ने अपना किस टाइप से योगदान दिया या नेहरू जी की क्या भूमिका रही, तो इस बार उसमें काफ़ी सारे सवाल थे कि जो जवाब सवाल थे वो इस बुक में दिए गए हैं, जिनके जवाब तलाशे गए हैं इस बुक में। तो काफ़ी अच्छी बुक होगी। हमारे इस वीडियो का जो लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में भारतीय मुक्केबाजी के पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता कोच का निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? तो इनका सही आंसर है ओपी भारद्वाज। हाल ही में भारतीय मुक्केबाजी के पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता कोच का निधन हो गया है, जिनका नाम तो ओपी भारद्वाज। मतलब ध्यान से पढ़ना, इसमें लिखा है पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता, मतलब हॉकी के जो कोच थे वो पहले तो कोई भी रह सकते हैं, लेकिन उसमें पूछा गया है कि पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता वाले जो हॉकी के कोच थे वो कौन थे, तो वो थे ओपी भारद्वाज, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। भारद्वाज जो थे वो उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उननब्बे तक भारत के राष्ट्रीय मुक्केबाजी कोच थे और उन्होंने राष्ट्रीय चयनकर्ता के रूप में भी काम किया था। यह पटा, पटियाला में National Institute of Sports India में खेल के लिए पहले प्रमुख प्रशिक्षक थे। मतलब उन्होंने काफ़ी अच्छा अपनी ट्रेनिंग करी है और काफ़ी अच्छे लोगों को ट्रेन किया है, इसलिए उन्होंने द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। लेकिन हाल ही में इनका निधन हो गया है। और प्लीज़ आप इस पर ध्यान रखना है कि जो पहले कोच नहीं पूछा है मुक्केबाजी के, उन्होंने पूछा है कि पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता कोच कौन रहे थे, तो ओपी भारद्वाज। तो अगर आपको हमारी इस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और और भी लोगों को शेयर कीजिए। Have a good day, bye, thank you.